Hello students, मैं अर्चना अर्यानी दा विहार टीचर्स, सिस्टी मेकर्स, मेरा मोबाईल, मेरी शिच्छा के इस मंच पर आप सबका पर फिर स्वागत करती हूँ. चलिए हम लोगों ने जो बिहार बोड के साइन्स विसे के मौडल क्वेस्चन को सॉल्व करने की शुरुआत की थी, उसको आगे बढ़ाते हैं और अपने अगले पहु वैकल्पिक प्रस्ण पर जाते हैं. तो हमारा आज का प्रस्ण है, जो एकहत्तरवा प्रस्ण है, सेवेंटी, फर्स्ट प्रस्ण है, हाइड्रा में अलैंगिक जनन की विजी है, हाइड्रा में अलैंगिक जनन जो होता है, वो मुकुलन की क्रिया के द्वारा होता है, जिसमें हाइड्रा के सरीर से बार्ड्स निकलते हैं, कलिया निकलती हैं, कलिका जिसको कहते हैं, और वो फिर अलग होकर नए जीव के रूप में परिवर्थित हो जाता है, मैच्योर होकर, तो हमारा आंसर होगा एड्र मुकुलन, अगला क्वेस्चन है, जनन संचारित रोग हैं, A. सिफिलिस, B. एड्स, C. गोनोरिया, और D. इनमे से सभी, तो जनन संचारित रोग हैं, सिफिलिस, एड्स, और गोनोरिया, तीनों जो हैं रोग, वेस जनन संचारित होते हैं, तो हमारा आंसर होगा, D. इनमे सभी, अब तिहत्तरवा क्वेस्चन, उस्प का सबसे बाहरी भाग है, A. बाहे दल्पुंच, B. दल्पुंच, C. पुंग के सर, और D. इस्त्री के सर, तो जैसा कि नाम है बाहे दलपुंच मतलब बाहरी तो पुस्प का सबसे बाहरी भाग होता है बाहे दलपुंच जिसे पेपल्स भी कहते हैं तो हमारा आंसर हो गया ए Next question है Blood Sumo A में कौन सा antibody होता है तो Blood Sumo A में antigen A होता है जिसको capital A से denote करते हैं और antibody B होता है जिसको small b से denote करते हैं antibody जो होता है वो B होता है small b से denote किया जाता है तो हमारा आंसर हो गया C अठाथ antibody B Next question रख्त में glucose की मात्रा निमनलिखित में से कौन नहीं नियंत्रित करता है option है insulin, b glukagon, c gastrin, d somatoestanin इसमें insulin, glukagon और somatoestanin जो है pancreas से निकलने वाले हार्मोन हैं और ये तीनों रख्त में glucose की मात्रा को नियंत्रित करते हैं तो हमारा answer हो गया C gastrin Next question है पादप ब्रिधी हार्मोन है A जिब्रेलीन, C एड्रिनेलीन, B एड्रिनेलीन, C एंसुलीन, D थाइरॉक्सिन तो पादप ब्रिधी हार्मोन में आते हैं ओक्जीन, जिब्रेलीन, साइटोकानी तो यहां option में जिब्रेलीन है, तो हमारा answer हो गया A जिब्रेलीन निक्स है, हार्मोन स्रावित होता है A अंतह स्रावी ग्रंथी से, B बहिर स्रावी ग्रंथी से, C नलिका से, D इनमे से कोई नहीं तो हार्मोन जो है, वह अंतह स्रावी ग्रंथियों से स्रावित होता है जिसको endocrine glands भी कहते हैं ये glands ये ग्रंथियां जो होती हैं वो डख्लेस होती हैं नलिका विहीन होती है इसमें किसी प्रकार की कोई नलिका नहीं होती है और इनका जो श्राव होता है डियरेक्ट ब्लड में होता है और ब्लड में सेह के द्वारा ही ये हमारे संपुर्ण सरीर म पहुचाए जाते हैं तो हमारा आंसर भगया ए अंतास रावी गरंथी से नेक्स्ट क्वेस्चन है मनुष्य के मुख गुहा में कितनी जोड़ी लार गरंथियां पाई जाती है ऑप्शन एक एक, बी, दो, सी, तीन, दी, चार तो मनुष्य के मुख गुहा में तीन जोड़ी लार गरंथियां पाई जाती है जिसमें है पैरोटिट, सबलिंग्वल और सबमेंडिबुलर तो मारा आंसर हो गया सी था तीन नेक्स्ट क्वेस्टन है एंड्रोजेन है A. मेल हार्मोन B. फिमेल हार्मोन C. पाचकरस और D. पाराथायरवाइड तो एंड्रोजेन जो है वो मेल हार्मोन है इसका स्राव टेस्टिस के द्वारा होता है तो हमारा आंसर हो गया A. मेल हार्मोन नमक को मटर को अपने प्रयोग के लिए किसने चुटा A. मेंडल B. डार्विन C. लामार्क D. खुराना तो मेंडल ने अपने बगीचे में उपस्थित मटर के पोधे पर अपना एक संकरन और वी संकरन का प्रयोग किया था तो मेंडल ने इपने बगीचे में उगने वाले मटर के पोधों को अपने प्रयोग के लिए चुना था तो हमारा आंसर हो गया मेंडल और आज के लिए वस इतना ही फिर मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद